इस बार CUET के बारे में। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि इस साल 2023 में 200 प्लस कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ ने CUET के अंडर रजिस्टर किया है। टू बी प्रिसाइज 206 वो है। पिछले साल लगभग अराउंड 110 वो थे, इस साल वो नंबर जो है वो डबल हो चुका है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ जो है वो CUET को अडॉप्ट कर रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ ऐसी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और स्पेशली जिन लोगों का चांस पिछली बार का जो चला गया था फॉर्म भरने का, तो उनके लिए खास CUET ने अपनी डेट जो है वो एक्सटेंड कर कर 31 मार्च 2023 तक की है। I repeat, 31 March 2023 आपकी फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट है यूजी के लिए। पीजी के लिए हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे, मैं फिलहाल सिर्फ CUET UG की बात कर रहा हूं। ठीक है, और थर्ड बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली हमारे जो स्टूडेंट्स जो महाराष्ट्र में रहते हैं उनके लिए ये न्यूज़ खास बहुत ज़रूरी है। तो तीन नए कॉलेजेस मुंबई में के जो है उन्होंने इस साल से CUET का स्कोर एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है। तो सबसे पहला तो बहुत फेमस कॉलेज है, सबको पता होगा, स्पेशली बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ के लिए तो बड़ा फेमस कॉलेज है, जिसे हम mithibai college कहते हैं। उन लोगों ने प्लस narsee monjee जिसको हम NM भी कहते हैं, ये दोनों भी जो कॉलेजेस है ये SVKM society के अंडर आते हैं। SVKM या narsee monjee जो है वो एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी या डीम्ड यूनिवर्सिटी है, तो वो खुद अपनी भी एंट्रेंस लेने वाले, जैसे NMAT या NPAT वो लेते हैं, वो तो वो खैर लेने ही वाले, साथ ही साथ इस साल से वो CUET का स्कोर भी एक्सेप्ट करने वाले हैं। ठीक है, और जो थर्ड कॉलेज है जिसको हम सोमाया कहते हैं, ये भी बॉम्बे का कॉलेज है, ये भी एक I think एक डीम्ड यूनिवर्सिटी हो चुकी है, तो ये लोग भी जो है इस साल से CUET का स्कोर एक्सेप्ट करने वाले। लेकिन सोमाया जो है वो सिर्फ अपने एडेड जो कोर्सेज है, जैसे कि BA होता है या BCom होता है या BSc होता है, इनके लिए ये स्कोर CUET के एक्सेप्ट करने वाले। उनके जो अनएडेड कोर्सेज है जैसे कि BBA है या BCA है, उसके लिए वो CUET के कोर्सेज एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उसके लिए उनका जो भी पहले से जो चलता आया था, मे बी उनकी कोई प्राइवेट एंट्रेंस होगी या मे बी ट्वेल्थ के मार्क्स होंगे, तो उस बेसिस पे वो करने वाले। ऊपर के जो और narsee monjee भी जो है, सॉरी मैं आपको बताना रह गया, लेकिन CUET के स्कोर्स एक्सेप्ट करने वाले प्लस उनकी खुद की भी एंट्रेंस के वो स्कोर्स एक्सेप्ट करने वाले। कुछ वेटेज जो है मे बी 50% वेटेज वो अपने ट्वेल्थ के मार्क्स के लिए भी रखेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि 50% जो वेटेज है इस साल से वो CUET के लिए है। आ, और कुछ अपडेट्स में मैं आकर आपको बताऊं तो देखिए, महाराष्ट्र में अभी तक ऐसे कोई कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ नहीं थी जो CUET का स्कोर एक्सेप्ट करी थी। और मैं बहुत बार देखता था, मैं बहुत बार लोगों को मतलब बोलता था, स्पेशली महाराष्ट्र के जो मुंबई के या पुणे के या हमारे औरंगाबाद साइड के जो स्टूडेंट्स हैं कि यार you should go to Delhi, आपको वहाँ पर जो एक्सपोजर मिलेगा वो आपको यहाँ पर महाराष्ट्र में नहीं मिलेगा। बट uh, उनके पेरेंट्स हो गए या वो खुद स्टूडेंट्स भी जो थे, they are not really willing to go to Delhi to study.
सो uh, उनका बहुत ज़्यादा अच्छा चांस jnu का या डीयू का उनका चला जाता था, ठीक है। तो in spite of having all the marks and everything बच्चे दिल्ली जाते नहीं हैं यहाँ के, महाराष्ट्र के, ये ट्रेंड मैं यहाँ का बता रहा हूँ। सो उनके लिए ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि जहाँ पर अभी पास में ही मुंबई में ही हमारे यहाँ पे महाराष्ट्र में, अ, आपको ये कॉलेजेस अभी सीयूईटी का स्कोर एक्सेप्ट करें, तो it's a very good thing. Please please इसका बेनिफिट ज़रूर उठाएं। Thank you everyone, that's it for now. अगली बार वापस मिलते हैं। Good bye.